Hello friends, नमस्कार, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में Shobha silai aur Kala। आज का मैं इस वीडियो में बताऊंगी blouse का बैक डिजाइन बनाना। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए।
तो ये हम अस्तर को cutting कर लिए हैं, देखिए दो फोल्ड में है अस्तर। अब इसको हम अभी आर्म होल इसको cutting करके निकाल रखी हूँ। छः इंची के अनुसार से यहाँ पे आर्म होल हम यहाँ पे cutting किए हैं। वीडियो पूरा देखिएगा तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे और सीख पाएंगे। अब यहाँ हम आधा इंची का पहले निशान लगा लेती हूँ जो शोल्डर में ज्वाइंट होगी। अब यहाँ से इसको सीधा लाइन भी खींच देंगे और यहाँ से हम अढ़ाई इंच पे निशान लगा रही हूँ बोट नेक, और अढ़ाई इंच यहाँ से निशान लगा के अब यहाँ जो ऊपर वाली निशान से शोल्डर का निशान से लेके नीचे तक तेरह इंच पे निशान लगा रही हूँ। blouse की पूरी लंबाई रखनी है तेरह इंच और यहाँ तीन इंची की पीछे से पट्टी चौड़ी रखनी है। तो तीन इंची पे हम पौने तीन इंच, तो तीन इंची पे हम निशान लगाई, दो पॉइंट दब के पौने तीन इंच तक आ जाएगी बन के फिटिंग गला। और इस तरह से हम गला को शेप दे रहे हैं। आप चाहे तो यहाँ पे दूसरा भी गला को शेप दे सकते हैं। और वीडियो को, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। और इसको हम कट करके गला को जो निशान लगाई हूँ निशान के ऊपर कट करके इसको निकाल दे रही हूँ। अब इसको निकालने के बाद देखिए इस तरह से होगी। और नीचे का कपड़ा जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ज़्यादा, तो इसको मैं थोड़ा सा छोड़ के यहाँ पे cutting कर देती हूँ। cutting कर दिए। अब इसको हम साड़ी वाली कपड़े के ऊपर इसको बिछा के अस्तर को कपड़ा को, और मशीन का ही उतरा हुआ सुई है इससे हम सेट कर लेते हैं ताकि सिलाई करते टाइम इधर उधर ये फिसलेगा नहीं, खिसकेगा नहीं और अच्छे से सिला भी जाएगा। और साड़ी वाली कपड़े को blouse का कपड़ा जो है इसको एक्स्ट्रा रखते हुए cutting करेंगे। इसको पूरा लेवल में बराबर में cutting ना करें, ना तो सिलाई करते टाइम कभी घट बढ़ भी जाता है। अब ये जो निशान लगा रखी हूँ इसी निशान से डेढ़ डेढ़ इंची एक्स्ट्रा है नीचे, उसी निशान को नाप के नीचे से डेढ़ डेढ़ इंची पे निशान लगा के और यहाँ एक सीधा सिलाई लंबा सा पूरे blouse के कमर की पट्टी से इसको लगा देंगे। यहाँ पे हम फोल्ड करूँगी, आप चाहे तो यहाँ पे तुरपी वाले भी बना सकते हैं। और कमर की तरफ मैं सिलाई लगा दी हूँ। अब यहाँ से गला की तरफ मैं सिलाई दो पॉइंट के अनुसार से इस पर डाल रही हूँ।
यहाँ, अब यहाँ पे अभी डोरी मैं लगाऊंगी, आप चाहे तो कपड़ा का भी डोरी बना के लगा सकते हैं। हम यहाँ पे रेडीमेड डोरिया यूज कर रही हूँ। इसी टाइम डोरी डालने से फिनिशिंग इसकी अच्छी आती है और कोना वगैरह बहुत अच्छे से सफाई से निकल जाता है डोरी के सहारे से। अब यहाँ पे जो कोने पे जो कप, कपड़ा को घुमा रही हूँ तो सुई को अंदर रखते हुए कपड़ा को घुमा के और पूरे गले के ऊपर सिलाई लगा देंगे। और इस साइड भी आए तो देखिए यहाँ भी डोरी को डाल देंगे अंदर से। अभी जो कपड़े और अस्तर के बीच में जो डोरी डाल रही हूँ तो इसको सीधा करने के टाइम ये छुप जाती है, डोरिया दिखती नहीं है, इसकी फिनिशिंग भी अच्छी आती है अंदर से डोरी लगाने पर। और कपड़ा को हमेशा घुमाए तो सुई को अंदर ही डाल के घुमाए ताकि इसकी सफाई अच्छी आती है। अब यहाँ पे जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा गले को में बचा, गले का कपड़ा को काट करके निकाल दूंगी। पूरे अस्तर के लेवल से गला को कपड़ा को नहीं कटूँ, cutting करूँगी। और यहाँ पे जहाँ जहाँ गोल भाग है वहाँ पे हल्की हल्की सिलाई को बचाते हुए कट लगा देंगे ताकि गला सफाई से बैठेगी और सफाई से इसकी शेप आएगी अच्छी। अब पूरे गले में हम इसको कट लगा दिए। कट लगाने के बाद यहाँ पे सभी सुई को निकाल लेंगे कपड़े से बाहर, इसको निकाल के साइड में रख देंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अब इसको अस्तर और कपड़े को बीच में हाथ को डाल के इस तरह से देखिए इसको पलट लेंगे। इसको आराम आराम से पलट लेंगे और इस, ये इस तरह से पलटने के बाद बहुत अच्छी सफाई आती है। देखिए डोरी भी इसी टाइम डाल दिए तो डोरी के सहारे से कॉर्नर कितनी अच्छी से निकल आई। अब इसको हम अस्तर को और कपड़ा को देखिए दोनों को सीधा कर दिए तो कोई भी उचरा फुचरा बाहर से नहीं दिखाई दे रही है, पूरा सब अंदर चला गया। अब यहाँ पे दो पॉइंट के अनुसार से ऊपर से कपड़े पे एक अच्छी सी सिलाई लगा दूंगी सफाई के लिए, ताकि कपड़ा और अस्तर की कपड़ा दोनों को एक बराबर रखते हुए यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से पूरे में पूरे गले के ऊपर सिलाई लगा दी है ताकि इसकी फिनिशिंग और सुंदरता अच्छी से आएगी। इस तरह से हम पूरे गले पे सिलाई लगा दिए। अब इसको अंदर की तरफ पलट के और इसको साइड का कपड़ा जो है इसको सिलाई लगा के चिपका लेंगे।
अब यहाँ जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचा इसको कटिंग करके निकाल देंगे, इसीलिए एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ के कटिंग करते हैं। यहाँ पे अभी एक्स्ट्रा कपड़ा है तो कटिंग करके निकाल लेंगे, लेकिन थोड़ा कम जाएगा तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाती है, शेप बिगड़ने लगती है। तो ये हम दोनों साइड के एक्स्ट्रा कपड़ा कट कट करके निकाल दिए। अब यहाँ हम ऊपर से लेस को फिट करेंगे। तो लेस को हम एक बीच भाग से सिलाई लगा रही हूँ, लेस के ऊपर बीचों बीच यहाँ पे कॉर्नर पे अच्छे से सिलाई को लेस को फोल्ड करते हुए पूरे गले के ऊपर सिलाई लगा देंगे। और लेस के ऊपर आप चाहे तो यहाँ पे लेस पे दूसरा सिलाई भी एक किनारे से एक, एक और दूसरी किनारे से लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक सिलाई लगाई हो, दो सिलाई लगाने से और अच्छी आती है। और ये मैं किनारे से सिलाई लगाई हूँ। अब यहाँ पे पीछे का टक्स डाल दे रही हूँ, दोनों टक्स डाल देंगे blouse का इस तरह से। उम्मीद करती हूँ जो आप सभी को ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे नीचे से कमर की पट्टी में यहाँ पे लेस डाल दूँगी। अब यहाँ पे देखिए मैं गले में भी और कमर की पट्टी में भी लेस लगा दी और ये मैं फूल बना रखी थी पहले से और यहाँ पे इसको सेट कर देती हूँ। आपको ये, ये फूल जहाँ पे सेट करनी है आपको चॉइस वहाँ पे आप सेट कर सकती है। तो उम्मीद करती हूँ जो आप सभी को ये वीडियो blouse का बैक डिज़ाइन बहुत ही पसंद आया होगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू, धन्यवाद।